ताजमहल बनेगा वेडिंग डेस्टिनेशन। योग-अध्यात्म से लेकर खान-पान तक पर्यटकों को UP में मिलेगा सब कुछ। जाने योगी सरकार का प्लान। दोस्तों, प्रेम का प्रतीक ताजमहल जहां पर है, उस राज्य को विवाह स्थल के रूप में बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय योग सम्मेलन का आयोजन, दुधवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में हॉट बैलून की सवारी, कारवा और ग्रामीण पर्यटन की शुरुआत, आगरा का पेठा, मथुरा का पेड़ा, लखनऊ का गलावती कबाब और मलिहाबाद के आम, ये सभी चीजें उत्तर प्रदेश की नई टूरिज्म पॉलिसी का हिस्सा होगी, जिन्हें योगी सरकार देश और दुनिया के सामने राज्य की विशेषताओं के रूप में पेश करेगी। दोस्तों, दस्तावेज में कहा गया है कि सूचना, स्वागत, सुविधा, सुरक्षा, स्वच्छता, संरचना और सहयोग इस नीति की मार्गदर्शक सिद्धांत है। उत्तर प्रदेश घरेलू और विदेशी पर्यटकों के लिए भारत में एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, लेकिन नई पर्यटन नीति का उद्देश्य टूरिज्म से होने वाली आय को बढ़ाना, पर्यटकों की संख्या में वृद्धि करना और बार-बार उन्हें उत्तर प्रदेश आने के लिए प्रोत्साहित करने वाला माहौल देना है। इस पर्यटन नीति के तहत सरकार का एक नया फोकस एरिया राज्य के गांवों में होम स्टे को प्रोत्साहित करने पर होगा। योगी सरकार राज्य में विशेष मार्केटिंग और प्रचार गतिविधियों के साथ बड़े पैमाने पर लगभग एक दर्जन कार्यक्रम आयोजित करने की भी योजना बना रही है, जिनमें ड्रोन शो और लाइट एंड साउंड शो जैसी चीजें शामिल होगी। विशेष कार्यक्रमों में अयोध्या का दीपोत्सव, रामायण मेला, Dev Deepawali, hot air balloon festival, Navratri महोत्सव, महाशिवरात्रि महोत्सव, विश्व पर्यटन दिवस, काशी विश्वनाथ धाम, बौद्ध सम्मेलन, रंगोत्सव, कुंभ मेला और कृष्णोत्सव शामिल होंगे। उपरोक्त सभी कार्यक्रम उत्तर प्रदेश की ब्रांडिंग करेंगे। वहीं नई पर्यटन नीति का उद्देश्य उत्तर प्रदेश को भारत और विदेशों में एक वेडिंग डेस्टिनेशन के रूप में बढ़ावा देना है। नई पर्यटन नीति के मसौदे के मुताबिक उत्तर प्रदेश भारत का शीर्ष टूरिज्म फ्रेंडली स्टेट है, जिसे दुनिया भर में मान्यता प्राप्त है। राज्य में प्रेम का प्रतीक ताजमहल स्थित है। इसे विशेष रूप से केंद्र में रखते हुए राज्य को वेडिंग डेस्टिनेशन के रूप में प्रमोट करना नई पर्यटन नीति का प्रमुख हिस्सा है। राज्य सरकार भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रमों में जाकर UP को शादी के गंतव्य के रूप में बढ़ावा देगी। UP spiritual and wellness tourism में भी अगुवा बनना चाहते हैं। इसके लिए योग और आयुर्वेद को बढ़ावा देना नई पर्यटन नीति का हिस्सा है। न्यू टूरिज्म पॉलिसी के ड्राफ्ट में कहा गया है कि योग और आयुर्वेद की प्राचीन भारतीय तकनीकों पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। राष्ट्र और अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों का ध्यान आकर्षित करने के लिए इन प्राचीन भारतीय तकनीकों को रणनीतिक रूप से विकसित किया जाएगा। प्रतिवर्ष एक अंतर्राष्ट्रीय योग सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। सारनाथ, श्रावस्ती, कपिलवस्तु, वाराणसी और मथुरा में विश्व स्तरीय वेलनेस सेंटर विकसित किए जा सकते हैं। नई पर्यटन नीति के मसौदे में पर्यटकों को ग्रामीण क्षेत्रों की यात्रा करने और गांवों की दैनिक गतिविधियों का अनुभव करने के लिए प्रोत्साहित करना भी शामिल है, जो उन्हें क्षेत्र की परंपराओं और संस्कृति को आत्मसात करने का अवसर प्रदान करेगा। नीति में उल्लेख किया गया है कि ग्रामीण पर्यटन केंद्रों की पहचान की जाएगी। ये केंद्र आगरा, वाराणसी, लखनऊ, अयोध्या, प्रयागराज और चित्रकूट जैसे प्रमुख पर्यटन स्थलों के आसपास स्थित होगा। कैंपिंग स्थलों के लिए एडवेंचर हब विकसित किए जाएंगे। गोमती नदी पर जिप लाइन, रोप वॉक और एरो स्पोर्ट्स और नौकायन को बढ़ावा दिया जाएगा। नई पर्यटन नीति के मसौदे में कहा गया है कि राज्य की विविधता से पर्यटकों का परिचय कराने के लिए कारवां टूरिज्म को प्रोत्साहित किया जाएगा। वैश्विक ख्याति के हॉट एयर बलून ऑपरेटरों को आमंत्रित किया जाएगा। वाराणसी और दुधवा वन्य जीव अभयारण्य जैसे गंतव्यों में गर्म हवा के गुब्बारों की सवारी जैसी गतिविधियों को स्थापित करने में उनसे सहायता ली जाएगी। UP को देश का एक प्रमुख हॉट एयर बलून डेस्टिनेशन बनाने की दिशा में काम किया जाएगा। पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए पार्क पर्यटन नई पर्यटन नीति का एक अन्य प्रमुख फोकस क्षेत्र है। पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए पार्क पर्यटन नई पर्यटन नीति का एक अन्य प्रमुख फोकस क्षेत्र है। नीति में कहा गया है, उत्तर प्रदेश की खान पान से जुड़ी अनूठी चीजों, विशेष रूप से जो केवल राज्य में ही उपलब्ध है, जैसे कि आगरा पेठा, मथुरा का पेड़ा, लखनऊ का गलावती कबाब इत्यादि, पर्यटकों को उन्हें कैसे तैयार किया जाता है इसका अनुभव करने की सुविधा दी जाएगी। इस लिस्ट में इलाहाबाद का सुरखा अमरूद, मलिहाबादी आम, काला नमक और बासमती चावल, महोबा का देसावरी पान भी शामिल है। दस्तावेज में उल्लेख किया गया है कि नई पर्यटन नीति की नींव उत्तर प्रदेश के आसपास फोकस टूरिस्ट डेस्टिनेशन को बढ़ावा देने, कम ज्ञात क्षेत्रों में पर्यटन का विकास, निवेश को प्रोत्साहित करने वाले विषयगत क्षेत्रों का निर्माण और रोजगार पैदा करना, निजी और सार्वजनिक क्षेत्र के बीच सहयोग स्थापित करते हुए एक उच्च गुणवत्ता वाला पर्यटन केंद्रित पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करना जैसे तत्वों पर आधारित है।